न्यूनोबल प्राइमरी स्कूल टिन्टोई कक्षर साथ हिंदी स्वध्यपोथी चेप्टर एक बेटी कवीता कवीता का सरल अर्थ मैं बेटी हूँ मैं अपना विकास करूंगी अपना विकास कर मैं दूसरों का सहारा बनूंगी उन्हें आसर्य दूंगी मैं बेटी हूँ मैं किसी से कम नहीं हूँ जीस तरह आकास में चांद चमकता है उसी तरह मैं धर्थी पर चमकूंगी और चारों और अपना प्रकास फैलाऊंगी चारों और मेरा यस फैलेगा मैं बेटी हूँ मैं किसी से कम नहीं हूँ मैं पढ़ूंगी लिखूंगी और मेनत कर आगे बढ़ूंगी मैं आत्मनिर्भर वनूंगी पढ़ लिख कर मैं दुनिया के व्यवहारों को देखूंगी और समझूंगी मैं बेटी हूँ मैं किसी से कम नहीं हूँ जीस तरह बाग में सुन्दर फूल खिलते हैं उसी तरह मैं दुनिया रुपी बगीचे में खिलूंगी और अपने कारियों से जीवन में सुगन फेलाऊंगी जीस तरह तितली हवा में उड़ती है उसी तरह मैं भी प्रगती करती हुई अपनी मंजिल पर पहुँच जाऊंगी मंजिल पर पहुँच कर मेरा दिल नाच उठेगा और मैं खुश होकर गाने लग जाऊंगी मैं बेटी हूँ मैं किसी से कम नहीं हूँ अब स्वाध्या पोथी के प्रश्ण देखेंगे हम प्रश्ण एक निम्न लिखित प्रत्यक प्रश्ण के उत्तर के लिए दिये गई विकल्पों में से सही विकल्प चुन कर उसका क्रम अक्षर प्रश्ण के सामने दिये गई चोरस खाने में लिखिए तो पहला प्रश्णा, जीवन में उन्नती करने के लिए खाली जग्या आवश्य है A. परिवार, B. सहारा, C. शिक्षा, D. परिख्षा तो C. शिक्षा 2. बेटी खाली जग्या का चांद बनेगी A. परिवार, B. समाज, C. पाट साला, D. धर्ती तो बेटी, D. धर्ती का चांद बनेगी प्रश्णदो कौश्टक में से उचित सब्द चुनकर रिक्द स्थानों की पूर्ती कीजिए तो कौश्टक में कुछ सब्द दिये गए है मेहनत, उजियारा, सहारा, हवा और दुनिया तो यहां लिखना है पहला है कारा बनूंगी, सहारा बनूंगी दूसरा, दर्ती पर चमकूंगी मैं उजियारा करूंगी तीसरा, पडूंगी, लिखूंगी, मैं मेहनत करूंगी च्वथा, दुनिया को देखूंगी, मैं दुनिया को देखूंगी पांचवा, खाली चग्या को चुमूंगी, नाचूंगी, गाउंगी तो हवा को चुमूंगी, नाचूंगी, और गाउंगी प्रश्णतीन, सही वाक्यां स्चून कर वितानों को पूर्ण कीजी पहला हैं, गगन पे चमके चंदा, तो अ मैं उजियारा करूंगी, ब मैं धर्ती पर चमकूंगी या क मैं तारा बनूंगी, तो गगन पे चमके चंदा, ब मैं धर्ती पर चमकूंगी दूसरा अपने पाव चलकर में अ मेहनत करूंगी ब दुनिया को समझूंगी क दुनिया को देखूंगी तो क दुनिया को देखूंगी तिसरा तितली बनूंगी में अ हवा को चुमूंगी ब बागो में खिलूंगी या क नाचुंगी गाउंगी तो अ हवा को चुमूंगी चौथा प्रश्ण निम्न लिखित प्रश्णों के उत्तर एक एक वाक्य में लिखिए प्रश्ण एक बेटी तारा बनकर क्या करेगी तो बेटी तारा बनकर दूसरों को सहारा देगी दूसरा बेटी धर्ती पर किस की तरह चमकना चाती है तो बेटी धर्ती पर चान की तरह चमकना चाती है तीसरा बेटी किस लिए मेहनत करेगी तो बेटी अपने पेरों पर खड़े होने के लिए मेहनत करेगी चौथा, दुनिया को समझने के लिए बेटी क्या करेगी? तो दुनिया को समझने के लिए बेटी पड लिखकर अपनी उद्धी का विकास करेगी पांचवा, बेटी अपने पाओ पर कैसे खड़ी होगी? तो उत्तर है बेटी पड़ लिखकर अपनी मेहनत से अपने पाओ पर खड़ी होगी शठा, बेटी कब नाजेगी और गायेगी? तो बेटी अपनी मनजील पर पहुंचकर नाजेगी और गायेगी पाजवा प्रश्ण निम्न लिखिर प्रश्णों के उत्तर दो दो वाक्या में लिखिए तो पहला प्रश्ण है आत्म निर्भर बढ़ने के लिए आप क्या करेंगे तो इसमें लिखेंगे आत्म निर्भर बढ़ने के लिए हम बढ़ाई करेंगे हम अपनी योग्यता के अनुसार कोई काम करेंगे हमारा काम भले छोटा हो परन्तु हम उसमें सफल होने की पूरी कोसिस करेंगे दूसरा बेटी सहारा बनने के लिए क्या करेगी तो बेटी सहारा बनने के लिए पढ़ लिखकर आगे बढ़ेगी वह अपने पेरों पर खड़ी होगी इस तरह सहारा बनने के लिए पहले बेटी अपने को सहारा देने लायक बनाएगी पीसरा बेटी दुनिया को कैसे समझना चाती है तो बेटी मैनत कर पड़ाई करेगी और अपनी वुद्धी का विकास करेगी वह लोगों के काडियों और प्यभारों को देखेगी इस तरह बेटी दुनिया को समझना चाती है चोथा बेटी तितली बनकर क्या करना चाती है तो बेटी तितली बनकर बागों में गुमेगी और हवा को चुमेगी वो मस्त होकर नाचेगी और गायेगी इस तरह तितली बनकर बेटी जीवन की स्वतंत्रता का आनन लेना चाती है चथा प्रश्ण प्रश्ण च निमन लिखित प्रश्णों के उत्तर लिखिये पहला प्रश्ण बेटी कविता का बावार्थ संग्षिप में लिखिये इसमें लिखेंगे हमारे देश में लड़कियों के विकास पर कम ध्यान दिया जाता था अब समय बदल गया है लड़कियां चाहती है कि उन्हें आगे बढ़ने के लिए अवसर दिये जाए वे पढ़ लिखकर योग्य और आत्मा निर्बर बढ़ना चाहती है वे समाज और देश के विकास में हाथ बटाना चाहती है न्यान विग्णान सिखना चाहती है दूसरा प्रश्ण बेटी की क्या क्या तमन्नाए है तो इसमें लिखेंगे बेटी तारा बनना चाहती है वे धरती पर चान की तरह चमकना चाहती है उसकी इच्छा दुनिया रुपी बाग में खिलने वाला फूर बनने की है वे तितली बनकर हवा को चुमना चाहती है इस तरह बेटी के दिल में कई तरह की तमन्नाए है तीसरा प्रश्न बेटी पढ़ लिखकर क्या करेगी तो बेटी पढ़ लिखकर और मेहनत कर अपने पेरों खड़ी होगी वो सारी दुनिया को देखेगी और समझेगी इस तर बेटी आगे बढ़ेगी और दुनिया को दिखा देगी कि वो किसी भी बात में किसी से कम नहीं है चौथा प्रश्न बेटी की तर आप किसी का सहारा बनने के लिए क्या क्या करेंगे तो बेटी की तर मैं किसी का सहारा बनने के लिए पहले स्वयम को सहारा देने लायक पनाऊंगा मैं खुक पढ़ूंगा और फिर धन कमाऊंगा धन से मैं दूसरों की मदद करूंगा मैं गरीब विद्यार्थियों की पड़ाई लिखाय में पूरी मदद करूंगा लाचार गरीबों के इलाज का प्रबंध करूंगा बे रुजकारों को कोई न कोई काम दिलाऊंगा पांचवा प्रश्ना बड़े होकर आप क्या बनना चाहते हैं क्यों तो इसमें आप खुद भी लिख सकते हैं कि आप क्या बनना चाहते हैं और क्यों तो हम लिखेंगे बड़ा होकर मैं अपंगों का डॉक्तर बनना चाता। मैं देखता हूँ की तरह तरह की दुर्गटनाओं के कारण देश में अपंगों की संक्या बढ़ती जा रही है। लाचार अपंग अपना ठीक से इलाज भी नहीं करा सकते। बहुत से अपंगों को भी बीक मांग कर पेट भणना पड़ता है। समाज में अपंगों को कोई सम्मान नहीं देता। वे बेचारे आशूों के गुट पीकर जीते हैं। मेरा प्रायत नहोगा की अपंगों की अपंगता निट जाय और वे भी अपने बल पर जी सके। छठा प्रस्न आप जीवन में क्या करना चाहते हैं यह यहाँ पर लिखना है तो मैं जीवन में समाज और देश की सेवा करना चाहता हूँ मैं लोगों को बुरे व्यसनों से छुटकारा दिलाऊंगा जाती पाती का बेद मिटा कर सबको समानता का पाठ पड़ाऊंगा देश में बढ़ रही बेइमानी और ब्रश्टाचार मिटाऊंगा मैं एक आदर समाज का निर्मान करना चाहता हूँ मैं अपने देश की जनता को सुखी बनाना चाहता हूँ प्रश्ण साथ निम्न लिखित का व्यपंक्तियों का बावार्थ लिखिए तो ये पंक्ति है इसका बावार्थ लिखना है पहला गगन पे चमके चंदा मैं धर्ती पे चमकूंगी धर्ती पर चमकूंगी मैं उजियारा करूंगी तो इसका भावार्थ यहाँ पे लिखेंगे जिस तरह आकास में चांद चमकता है उसी तरह मैं धर्ती पर चमकूंगी और चारो और अपना प्रकास फेलाऊंगी चारो और मेरा पर फेले गाव मेरा यस फेले गाव दूसरा है पढूंगी लिखूंगी मैं मेहनत करूंगी अपने पावड चलकर मैं दुनिया को देखूंगी दुनिया को देखूंगी मैं दुनिया को समझूंगी तो इसमें लिखेंगे मैं पड़ूंगी लिखूंगी और मेहनत कर आगे बढ़ूंगी मैं आत्मा निर्बर बनूंगी और लिखकर मैं तुनिया के व्यवहारों को देखूंगी और समझूंगी प्रश्ण आठ निम्न लिखीत मुहावरों के अर्थ लिखकर वाक्य में प्रयोग कीजिए अब यहाँ पर कुछ मुहावरे दिये गए हैं उसके अठ लिखकर वक्य लिखना है पहला है तारा बनना तो श्रेष्ट बनना या स्वविकास करना मैं लिखेंगे वक्य मुझे विश्वास है कि दिपाली तारा बनकर सबको चकित कर देगी दूसरा है धर्ती पर चमकना तो नाम कमाना और यस्प्यलाना तो वाक्य है महाप पूरुसों के नाम आज भी धर्ती पर चमक रहे है तीसरा है अपने पाव पर चलना तो आत्मनिवर बनना वाक्य है प्रत्यक युवक को अपने पाव पर चलना चाहिए प्रश्ण नौ, उदाहरन के अनुसार वचन परिवर्थन करके वाक्य में प्रयोग किजी तो यहां उदाहरन है गोडा तो गोडे वाक्य प्रयोग है गोडा दोड रहा है दुसरा है गोडे दोड रहे है ऐसे हमें यहां लिया गया है पहला मैं तो हम वाक्य प्रयोग है मैं पड़ रहा हूँ दूसरा है हम पड़ रहे है ऐसे ही दूसरा है बच्चे तो बच्चा वाक्य प्रयोग है बच्चे खेल रहे है दूसरा बच्चा खेल रहा है ऐसे ही तिसरा है खिलोना तो खिलोने वाक्य प्रयोग है खिलोना सुन्दर है दूसरा ख प्रश्ण 10 नीचे दिये गए सब्दों के अर्थ लिखी और उन अर्थों को सब्द को उसके क्रम में लिखी इसका अर्थ लिखकर हमें यहां क्रम में लिखना है पहला है मिसाल तो उदाहरण दूसरा है गर्व तो अहंकार तीसरा है अंबर तो आकास च्वथा है सान तो प्रतिष्ठा पांचवा है कश्ट तो मुसीबत अर्थ सब्द को सब्द को सब्द को उसके क्रम में लिखेंगी पहले आएंगा अहंका, दूसरा आकास, तीसरा उदाहरण, च्वथा प्रतिष्ठा पर पांचवा है मुसीबत प्रश्ण 11 निम्न लिखी सब्दो को उदाहरण के अनुसार उचित क्रम मेरक कर अर्थ कून वाक्य बनाईए उदाहरण है सब्द चाहिए का प्रका प्रसार गर गर होना में सिक्सा ऐसे ही इसका वाक्य है गर गर में सिक्सा का प्रचार होना चाहिए प्रश्ना एक पहला है पेड बारत का की है मुलत नीम दर्ती इसमें वाक्या लिखेंगे नीम मुलत बारत की दर्ती का पेड है ऐसे ही दूसरा वाक्य बनाएंगे दातों के लिए नीम की दातुन स्रेष्ट होती है तीसरा बनाएंगे दिया जलाकर आंगन में रख दिया चौधा है, हमें खाने में अधिर्ता नहीं दिखाने चाहिए। ऐसे ही पांचवा यहां पर बनाना है, हमारे व्यवहार में विनम्रता भी होनी चाहिए। प्रश्ण बारा, उदाहरं के अनुसार विलोम सब्द लिखे और मूल सब्द तथा विलोम सब्द का वाक्या में प्रयोग कीजिये। उदाहरण है, सफल तो असफल ऐसे ही वाक्य प्रवग किया गया है पहला तेन सिंग एवरेश्ट पर पहुँचने में सफल हुए दूसरा कई बार मैनत करने पर भी आदमी असफल होता है ऐसे ही पहला है आकाश तो धर्ती बाक्य प्रवग है, देखते ही देखते वीमान आकास में पहुँच गया दूसरा है, यात्री सुरक्षी तुरुप से धर्ती पर उतर गर दूसरा उजियारा तो अंधियारा बाक्य प्रवग है, पहला सुब उजियारा होते ही हम काम में लग गए तुसरा, साम को अंधियारा होते ही हम गर लोटाए तुसरा, इधर तो उदर उसमें वाक्यों प्रयोग करेंगे पहला, आप इधर बेठेंगे तुसरा, आप उदर बेठेंगे तुसरा, बलाई तो बुराई ऐसे ही वाक्यों प्रयोग करेंगे पहला, संथ सब के साथ बलाई करते है दूसरा, दूस्टों को दूसरों की बुराई करने में मजाता है पांचवा, पाना तो खोला वाक्य प्रयोग करेंगे, सफलता पाना सबको अच्छा लगता है दूसरा, कभी-कभी जो अच्छा लगता है, उसी को खोना पड़ता है प्रश्न तेरवा, निम्न लिखी त्वाक्यों में से गुण वाचक विशेशन चान कर खाने में लिखी तो यहाँ पे कुछ भाक्य दिये गए है, उसमें से यहाँ गुण वाचक विशेशन हमें इस खाने में लिखना है पहला है, वरद राज चतूर बालब था, तो इसमें दिया गए है चतूर, यहाँ लिखेंगे चतूर ऐसे ही दूसरा है, फूल वाजार में पीले गुलाब मिलते है, तो यहाँ पर है पीले, यहाँ लिखना है पीले तीसरा है, मिर्ज का स्वाद तीखा होता है, तो यहाँ गुणवाचक विशेशन है तीखा, तो यहाँ लिखेंगे तीखा चोथा है, सहरों में पंजाबी खाना मिलता है, तो यहाँ लिखेंगे पंजाबी पांचवा है सफेद कपडों में दाग तूरन दिखाई दिता है तो यहां गुण वाचक विशेशन है सफेद यहां लिखेंगे सफेद प्रश्ण चोदवा चौदा, निम्न लिखीत सब्दों में से निष्चित संख्यावाचक और अनिष्चित संख्यावाचक विशेशन छाण कर लिखी अब यहाँ पर कुछ सब्द दिये गए हैं, हमें इसे निष्चित और अनिष्चित दो भाग करने हैं तो निष्चित संख्यावाचक विशेशन हैं, पचास, डाई, चोगुना, चारो और अनिष्चित संख्यावाचक हैं, कई, थोडा, बहुत, उच और ज्यादा एसे ही प्रश्ण पंदरा रकल्प कारिय, प्रोजेक्ट वर्क तो भिन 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 शेत्रों में महत्व पुन योगदान देने वाली निम्न लिखित नार्यों के बारे में लिखे बुद्दे हैं, जन्म, बाल्यकाल, शिक्षा, जिक्षेत्र में वो योगदान दिया है, उसका विवरन सचित्र जानकारी करना तो इस मुद्दे सिह में उनके बारे में लिखना है, पहला है स्रीमती इंदिरा गांधी, तो उनका शेत्र है राजनीती इनका जन्म, 19 सवंबर, 1917 को इलाहाबाद में हुआ था, इनकी सिक्षा इलाहाबाद और सांतिनीकेतन में हुई थी पिता भारत के पूर्व प्रधान मंत्री जवाहल लाल नेहरु के सानिध्य में रहकर उन्होंने राजनीती का अनुभव प्रात्त किया सन 1967 में भारत की पहली महिला प्रधान मंत्री बनी सन 1909 में पोखरण में पहला परमानु बम विस्पोट हुआ दुनिया चकित रह गई सन 1911 में भारत पाकिस्तान युद्ध में पाकिस्तान की बुरी तर पराजय हुई और बांगलादेश नामक नए राष्ट्र का जन्मं हुआ दुसरा है स्रीमती सावित्री बाई फुले उनका उश्यत्र है त्री सिक्सा तो इनका जन्म सन 1821 में हुआ था वती जोती राव फुले से मराठी में सिक्सा प्राप्त की सन 1828 में कन्या साला खोली जो भारत की पहली कन्या साला थी पुरा जीवन सिक्सा के प्रचार प्रसार में बिताया वे महाराष्ट की प्रथम प्रशिक्सित महिला अध्यापिका थी तीसरा कलपना चावला उनका श्यत्र है अंत्रीक्स विग्णान तो कलपना चावला का जन्म हरियाना प्रांद के कर्णाल जिन्ने में हुआ था उन्होंने आरंबिक शिक्षा मोल मोलय उदन कर्णाल के टैगोर विद्यालै से प्राप्त की एंजिनियरिंग की शिक्षा पंचात इंजिनियरिंग कोलेज चंडी घड से प्राप्त की इसके बाद वे अमेरिका गई और तेक्सास विश्व विद्यालै से एरो स्पेस एंजिनियरिंग में MSC की डिगरी हासिल की पलतना चावला अंत्रिक्स यात्री के रूप में प्रसिद है वे अंत्रिक्स में पहुँचने वाली विश्व की प्रथम महिला थी वर्वरी 2003 को उनका अंत्रिक्स यान धर्ती पर लोट रहा था तबी उनके गटना प्रास्त हो जाने से उनकी मृत्यू हो गई च्वथा है मेडम क्यूरी उनका श्यत्र है भौतिक विग्णान मेडम क्यूरी का जन्म साथ नमंबर 1866 को पॉल्लेंड के वार्षा सहर में हुआ था है स्कुल तक की सिक्सा वार्षा में ही प्राप्त की विग्णान का उच्च अधयन पेरिस में किया उन्हें यूरेनियस की खोश के लिए सन 1935 में नोबल पुरसकार मिला पांचवा है सरोजीनी नाइडू उनका प्षेत्र है साहित्य सरोजीनी नाइडू का जन्म 13 परवरी 1925 को दक्षिन बारत के हैद्राबाद नगर में हुआ पिता अगोर्ना चटोपाद्याई निचाम राज्य के सिक्सा विपाग में उच्च अधिकारी थे उन्होंने पुत्री की सिक्सा के लिए अंग्रेज और फ्रेंच अध्यापक मियुक्त किये सरोजीनी को सुरू से ही काव्य रचना के प्रती लगाव था उनके गोल्डन हैसोल्ड और ब्रोक कन बिंक्स काव्य संग्र बहुत प्रसीत हुए अपने मदुर कंड की कारण उन्हें भारत को कीला कहा जाता है उन्होंने स्वतंत्रता आंदोलन में सक्रिय भुमी का अधा की अब यहाँ पर प्रवृत्या है पहला है बेटा बेटी एक समान इस विशय पर अपने विचार व्यक्त कीजिए तो बेटा बेटी एक समान उस पर हमें कुछ लिखना है इसमें लिखेंगे बेटा और बेटी दोनों एक ही माता पिता की संताने होती है इसलिए माता पिता का स्वाबाविक प्रेम दोनों के प्रती समान होना चाहिए परन्तु लड़की पराया दन होती है इस मान्यता के अनुसार पहले लड़कियों की सिक्सा की उपिक्सा की जाती थी बेटों को पड़ाया जाता था, आज समय बदल गया है बत्मान में ऐसा कोई शेत्र नहीं, जिसमें महिला एक काम न कर लही है इस प्रकार आज बेटा बेटी में अंतर नहीं रह गया है दुसरा है, बेटी के प्रती मा का प्रेम प्रकट करने वाली कुछ काव्य पंक्तिया खोज कर लिखिए तो कुछ पंक्तिया हमें अपने सुनी हो तो लिखनी है तहली है, वह मेरी गोदी की सोबा, सुख सुहा की है लाली ताही सान बिखारिन की है मनोकामना मतवाली दूसरा बीब सिखा है अंदकार की धनी घटा की उजियाली उसा है यह कमल भूंकी है पतजड की हरियाली तिसरा है सुदाधार यह निरस दिल की मस्ति मगन तपस्विनी जीवन जोती नश्ट नयनों की सच्ची लगन मनस्वी की त्वथा है मेरा मंदीर मेरी मस्जीर काबा कासी यह मेरी उजापाट ध्यान जब तप है गर गर बासी यह मेरी तिसरा है अपनी छोटी बेहन के स्वभाव के बारे में पांच पक्तिया लिखिए आपकी कोई छोटी बेहन हो तो उसकी स्वभाव के बारे में हमें पांच पक्तिया यहां पे लिखनी है आपको जो भी लिखना हो आप लिख सकते हैं हम लिखेंगे मेरे लिए तो तू है जैसे बगवान का एक उपहार बेहना युगी बना रहे तेरा मेरा प्यार रुठ जाए तो घुडिया लगती डाटे तो लगती मा मेरी हर एक बात में रगती तू है मिला कर हाथ यहां पर हमारा चेप्टर एक स्वध्य पोधी पून होता है इसका स्वध्य आप सबको नोट में लिखना है थेंक्यू